अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to the WISDOM ACADEMY YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम ये सम सॉल्व करेंगे। सम में लिखा हुआ है the number whose three percent is sixty, यानी एक नंबर है जिसकी थ्री परसेंट जो है वो सिक्सटी है। फाइंड द नंबर, यानी टोटल नंबर फाइंड करना है। ठीक है, एक नंबर है, टोटल नंबर फाइंड करना है जिसकी थ्री परसेंट जो है वो सिक्सटी है। ठीक है, अब टोटल नंबर फाइंड करने के लिए हमारे पास एक फार्मूला होता है Percentage का, जिसमें क्या होता है कि Percentage इक्वल होता है part of quantity multiplied by hundred upon total quantity, यानी एक फार्मूला है Percentage का। हमने इस क्वेश्चन के अंदर टोटल क्वांटिटी फाइंड करनी है, तो हम क्या करेंगे, इस फार्मूला को बीसीएम करेंगे बाय क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, यानी बाय क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में ये Percentage जो है टोटल क्वांटिटी के साथ मल्टीप्लाई होगा और part of quantity multiplied by hundred जो है इस Percentage के अपान में जो वन है उसके साथ मल्टीप्लाई होगा। अब जब हम इन दोनों को बाय क्रॉस मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा ये जो पार्ट ऑफ क्वांटिटी और हंड्रेड है ये हमारा एक तरफ आ जाएगा और Percentage जो है वो, अ, मल्टीप्लाई होगा टोटल क्वांटिटी के साथ। यहाँ Percentage को मल्टीप्लाई करेंगे टोटल क्वांटिटी के साथ। हमें फाइंड करना है ये टोटल क्वांटिटी, तो हम क्या करेंगे, ये जो Percentage टोटल क्वांटिटी के साथ मल्टीप्लाई में इसको हम दूसरी साइड पे शिफ्ट कर लेंगे। अगर इक्वेशन के एक साइड पे कोई चीज़ मल्टीप्लिकेशन में होती है तो दूसरी साइड पे वो डिवाइड में चली जाती है। तो हम यहाँ पे part of quantity multiplied by hundred upon में percentage is equal total quantity. तो ये हमारे पास टोटल क्वांटिटी फाइंड करने का फार्मूला आ गया, जिसमें हम क्या करेंगे, पार्ट ऑफ क्वांटिटी को हंड्रेड के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और Percentage के साथ डिवाइड करेंगे। अब हम इस फार्मूला के अंदर वैल्यूज़ को पुट करेंगे। क्वेश्चन के अंदर हमारे पास जो, अगर हम क्वेश्चन को देखेंगे तो यहाँ पे हमें Percentage भी गिवन है और पार्ट ऑफ क्वांटिटी भी गिवन है। Percentage जो है वो थ्री परसेंटेज, Percentage है और पार्ट ऑफ क्वांटिटी जो है वो सिक्सटी, अ, सिक्सटी है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे पार्ट ऑफ क्वांटिटी की जगह पे सिक्सटी लिखेंगे, उसको मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड के साथ और अपान में Percentage लिखेंगे जो कि हमारे पास है थ्री परसेंटेज, तो यहाँ पे थ्री परसेंटेज लिखेंगे। ठीक है, तो इज इक्वल टोटल क्वांटिटी। अब हम क्या करेंगे, इसको रिड्यूस करेंगे, थ्री को, अ, थ्री के ऊपर, अ, थ्री की टेबल वन टाइम और सिक्सटी के ऊपर थ्री की टेबल ट्वेंटी टाइम लगेगी। अब हम क्या करेंगे, ट्वेंटी को हंड्रेड के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा टू थाउजेंड। तो टू थाउजेंड जो है वो हमारा आंसर है, टोटल क्वांटिटी है जिसकी हम थ्री परसेंटेज निकालेंगे तो वो हमारी बनेगी सिक्सटी। अगर हम ऑप्शंस को देखेंगे तो टू थाउजेंड जो है वो हमारा ऑप्शन ए है, तो ऑप्शन ए जो है वो सही ऑप्शन है। अ, तो दोस्तों आज के लिए इतना ही काफ़ी है। मज़ीद सम्स के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।